हिंदु धर्म में गाय को गाय माता कहा जाता है, खुद भगवान श्री कृष्ण ने गाय को गाय माता कहा है और पूजनिय बताया है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गाय से जुड़े हुए कौन-कौन से वे खास प्रयोग हैं, उपाय हैं, ज कुन-पून्ड मनोकामनाओं को तो वे पूरा कर ही सकती है, बलकि अगर आपके जीवन में कश्ट होते हैं, तो उन कश्टों को भी समाप्त कर सकती है, लेकिन किस प्रकार यह चीजे करी जाती हैं, किस प्रकार इन चीजों का अपलाब उठाए सकते हैं, ये आज के इस स्वैम गाए माता को इतना प्रेम करते थे कि अपना पूरा समय गाए के साथ ही पहले बिताते थे बल्कि हिंदु धर में भी कहा जाता कि जब भी अगर आपके मन में बहुत ज़्यादा चिंता या परिशानी होती है तो आप बस गाए के साथ समय अपना बिताना शुरू करें क्योंकि गाए में एक ऐसी अधुद शक्ति होती है यानि कि वे औरा क्लीन करने के लिए सबसे ज़्यादा खास और सबसे अधिक सरल हो तो इसका मतलब यह है कि उसके औरा जो हैं जो उसके चक्र हैं जो उसके कलर्स हैं वे खराब हो चुके हैं तो गाए में एक ऐसी शक्ति होती है कि बिलकुल आपके औरा को क्लीन कर सकती है और जैसे जैसे आप गाए के पास समय बिताते जाएंगे वैसे ही आपका कश्ट और चिंता भी समाप्त होने लग जाएंगी दूसरी चीज यह है कि अगर किसी व्यक्ति को लकवा रोग होने वाली संभावना होती है यानि कि उसे लगता है कि लकवा रोग होने वाला है या शुरुआत लकवा रोग की हो चुकी है तो अगर वह रोज गाए पर हाथ फिराना यदि अगर आपके जीवन में करज की समस्यां बहुत जादा अधिक होती हैं और लाख प्रयास के बाद भी आपको करज से छुटकारा नहीं मिल पाता है तो आप बस केवल इतना करें कि लाल गाये को हर मंगलवार के दिन रोटी खिलाना शुरू कर दें और देखते ही देखत पर करज की समस्यां अगर होती हैं तो तभी वे करज चुका पाता है यदि उसकी आमदनी बढ़ जाए तभी वे केवल धन को चुका पाता है करज से मुक्त हो पाता है या फिर अचानक से उसे धन की प्राप्ति हो जाए दूसरा कोई और रास्ता नहीं होता है तो आप इस गाये को चुन लेना चाहिए और बस उसी की सेवा में जुट जाना चाहिए तभी जीवन में ऐसा बदलाव आपके निश्चित आएगा कि आप खुद भी हैरान रह जाएंगे कि आखिर 33 करोड देवी देवताव का वास हिंदु धर्में गाये में क्यों बताया है जिस घर म किसी को भूत प्रेत आदी की समस्यां रहती है मन में चिंता गबराहत डर हमेशा बना रहता है रात को सोते हुए डर लगता है सपने बुरे बुरे आते हैं तो आपको कीवल बस इतना करना है कि गाये के गोमूतर को अपने घर में छड़कना है यानि कि जिस बैडरूम में आप सोते हैं जहां पर जिस बैड पर आप सोते हैं गोमूतर को आप वहांपर छिड़कना शुरू कर दें आपका देखते ही देखते ऐसा डर कायब हो जाएगा और कोई भी भूत प्रेद पिसहाज आदी आपको परेशान फिर नहीं कर सकते हैं लेकिन इस बात का आपको ध तो काफी लोग ऐसे समझते हैं कि इंस्टेंट ही सब कुछ हो जाना चाहिए जैसे ये कोई मैगी का नूडल हो लेकिन आपको बता दें कि जब भी आप कोई भी चीज करते हैं तो उसका परभाव खुलने में समय लगता है और ये समय कम से कम 21 दिन ये 41 दिन आपको पकड़ कर चलना चाहिए और अपने विश्वास को पूरा बना कर रखना चाहिए तब हर चीज आपके लिए कारे करती है इस जानकारी को मुख्य समझकर आप बिल्कुल ध्यान रखा करें जब भी कोई उपाय करें तो बिल्कुल लगातार करते रहें पूर्ण विश्वास के साथ क्य रात को सूते हूँ डरते हैं डर जाते हैं उन्हें नीद नहीं आती है या फिर रात को रोने लग जाते हैं तो उस घर में गो मुत्र अवश्य ही छड़कना चाहिए अब इसी की तरह है कि अगर आपके घर में कोई ऐसे बच्चे हैं कि उनको डर लगता है बिलकुल भी उनका पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता है या फिर बेकार की चीज़ों में अपना समय बरबाद करते रहते हैं और बिलकुल भी कोई भी चीज़ को सीरियस नहीं लेते हैं या आपका कहना नहीं मानते हैं तो आपको केवल इतना करना है कि उनके सर पर गाय की पूँच को हर सुम निश्चे थी फिर उसके बाद चलते हैं इसी तरह से काफी लोगों की ये भी समस्यां रहती हैं कि वे सभी लोगों का अच्छा करते हैं लेकिन फिर भी उन्हें मान सम्मान की प्राप्ती नहीं हो पाती है आपने काफी लोगों को ऐसा देखा होगा कि उनके पास धन तो हो जिस विक्ति के पास सुख ही नहीं है तो वे क्या उस पैसे का लाब उठा सकता है लेकिन अगर किसी विक्ति के पास सुख है और उसके पास थोड़ा सभी पैसा है तो वे सभी चीजे उसके लिए सूने के बराबर हैं तो सुख को ही आपको समझना चाहिए कि यही असली गाय का जो माथा होता है वहाँ पर अगर आप कुछ मिन्टों के लिए अपना माथा भी टच करते हैं तो ऐसा करने से जितने भी कल है कलेश आपके जीवन में चल रहे होते हैं जितने भी दुख विकार आपके मन में होते हैं तो वह सभी चीज़े केवल इतना करने मातर से ही स जमाप्त होने लग जाती हैं. अगर आपको इस प्रकार करने में डर लगता है क्योंकि काफी लोग ऐसे होते हैं कि गाये से डरते हैं. इस प्रकार करने से तो आप केवल इतना कर सकते हैं कि अपने दोनों हाथों विश्नु का सुरूप बताया जाता है यानि के ऐसे व्यक्ति में विश्नु सुयम विराजमान होते हैं क्योंकि विश्नु ही सुक का दूसरा नाम है इसलिए जहां पर सुक होता है वहां पर गरीबी निर्धनता, कष्ट, कलेश हो ही नहीं सकता है और सुकी व्यक्ति जिसके म रखते हैं जितनी भी चीज़े हम आपको वीडियो में बताते हैं तो जीवन बदले में बिल्कुल भी देरी नहीं लगती है क्योंकि इसी चैनल में खास चीज़े आपको बताई जाती हैं इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन अवर्शे दबा कर रखा करें जिसस और यह किसी भी गाय के गले में घंटी आपको बांदेनी हैं और गाय के गले पर हाथ फिरा देना है ऐसा करने मातर से ही जितना भे घंटी बजती है उतना ही जीवन में मान सम्मान आपके बढ़ता ही चला जाएगा आप स्वैम खुद सोचकर हैरान रह जाएएंगे देखक लोग मिलने लग जाएंगे जिससे आपकी मान सम्मान में बड़ोतरी होने लग जाएगी तो दोस्तों आपको ये भी बता दें कि अगर आपको शत्रू बहुत ज़्यादा अधिक परिशान करते हैं शत्रू आप परहावी होते हैं तो बस आज से ही आप गाये की पीट पर हात फिराना शुरू कर दें आप स्वैम देखेंगे कि आपको स्वास्ते लाब तो मिलेंगे ही बलकि आपका मन शांत रहने लग जाएगा शत्रू आपका कुछ भी नहीं बिगाड पाएंगे यह इतनी सरल सी चीजे हैं कि इन्हें कोई भी करके लाब उठा सकता है लेकिन सबसे मुखे बात ये है कि इन चीजों को आपको तभी करना है जब आपके मन में गाये के प्रती प्रेम होना चाहिए क्योंकि चीजे तभी सफल हो पाती है जब आपके मन में प्रेम होता है स्वैम भगवान श्री कृष्ण गाये के साथ अपना समय द्यतीत करते थे तो अब आप ये खुद ही सोच सकते हैं कि जब भगवान श्री कृष्ण स्वैम गाये के साथ ही रहते थे और उन्होंने स्वैम ही गाये को गव माता कह दिया तो ये कितनी अधिक शक्तिशाली चीजे हो सकती है इस बात का भी ध्यान रखें कि जो भी व्यक्ति गाये को नित्य परति दिन बिल्कुल नियम से रोटी खिलाता है पानी पिलाता है तो ऐसे व्यक्ति को अकाल मृत्यू का सामना या बिमारी से मृत्यू का सामना कभी भी नहीं करना पड़ता है ऐसे व्यक्ति की रक्षा मराज करते हैं क्योंकि गाए को रोटी खिलाने वाला और रोज पानी पिलाने वाला दिखती जीवन में राज शुक को भोगने वाला हो जाता है यानि कि उसके जीवन में स्थाई रूप से सुख आता है अब इसी प्रकार से अगर आपके घर में गाए रो जाती है तो आप ये समझ जाएं कि आप बहुत ही जादा अधिक भाकेशाली हैं या फिर अचानक से आपके घर के आसपास कहीं पर गाए बैठना शुरू कर दे तो अब आप ये समझ जाएं कि आपका समय बदलने वाला है और जब भी आपके घर में गाए आती हैं या आपके घर के आसपास से गाए गुजरती हैं तो आपको गाए को ऐसे ही नहीं जाने देना चाहिए बलकि निश्चित तोर पर आप इस चीज़ को नियम बना कर स्वैम द चाहिए काफी लोग इन चीज़ों के बारे में नहीं जानते हैं इसलिए आज की इस वीडियो में विस्तार से हमने आपको बताया जिससे आप इन चीज़ों का लाब उठा सकें इस खास जानकारी को अन्य लोग के साथ भी अवश्य ही शेयर करतें जिससे सभी लोग इस जा बाए हरहर महादेव